दिल्ली के मुख्यमंतरी अर्विंद केजरीवाल को लेकर सुप्रीम कोट का बड़ा बयान सामने आया है। दरसल सुप्रीम कोट ने शुकरवार को एडी से कहा कि वो लोकसभा चुनाव के मद्दे नजर केजरीवाल की अंतरिम जमानत को लेकर विचार कर सकता है और एजेंसी इसके लिए तैयार रहे। देने का विरोध करेगी। इडी ने आम आदमी पार्टी के डेता संजा सिंग को जमानत मिलने के बाद उनके बयानों की ओर इशारा किया और कहा देखिए वो किस तरह के बयान दे रहे हैं। वहीं सुप्रिम कोट ने कहा कि वो एजेंसी को अपनी मनशा के बारे में बता रहा है ताकि साथ मई को जब अंतरिम जमानत का मुद्दा आए तो वो चोक ना जाए। कोट ने कहा हम सिर्फ कह रहे हैं कि हम अंतरिम जमानत पर सुनवाई करना चाहेंगे और ये नहीं कह रहे हैं कि हम अंतरिम जमानत दे ही देंगे। हम अंतरिम जमानत दे भी सकते हैं और नहीं भी दे सकते। केदरीवाल की और से पक्ष रख रहे है वरिष्ट अधिवक्ता अबशेक सिंग्वी ने कोट से कहा कि 16 मार्च को चुनाब की गोशना की गई और 21 मार्च को केदरीवाल को एडी ने उसके पास पिछले साल जुलाई से उपलब्द बयानों और सामग्रियों के आधार पर गिर जोचना की कि राजनेतिक दल होने के नाते आप पेमेले की 1170 के दाएरे में नहीं आएंगे जो कंपनियों के अपरादों से संबंधित है कोट ने कहा आपकी दलीनों को सुईकार करना मुश्किल है फिलाल आप केदरीवाल के मामले में साथ मही पर निगाहें टिकी हुई है हुई है